नमस्कार आप देख रहे हैं Money Munch दोस्तों आज मैं फिर से हाजर हूँ एक बिलकुल नई investment जानकारी के साथ अगर आप retirement के वक्त तक एक बड़ा fund तयार करना चाहते हैं तो इस काम के लिए mutual funds में investment आपकी बहुत मदद करेगा खासकर long term में mutual fund की scheme में काफी अच्छा return देने के लिए जानी जाती है आज हम इस विडियो में एक ऐसी ही mutual fund scheme की जानकारी देंगे जो retirement investment के लिए अच्छी है आज हम बात करेंगे HDFC mutual fund की एक शांदार scheme के बारे में जहां हम SIP के थरू हर महीने थोड़ा थोड़ा पैसा invest करके एक बड़ा fund तयार कर सकते है तो चलिए सबसे पहले हम जानते है HDFC mutual fund की इस scheme के बारे में और उसके बाद हम इसे calculate भी करेंगे की कैसे आप 1000 रूपे की मन्थली SIP स्टॉट करके 6.31 करोड रूपे तक का fund तयार कर सकते है HDFC mutual fund की इस scheme का नाम है HDFC Retirement Savings Fund Equity Plan Direct Plan यह एक flexi cap mutual fund है जो सभी तरीकों के cap में निवेश करती है यानि large cap, mid cap और small cap तीनों तरह की category के shareों में इसका निवेश होता है जबसे यह scheme start हुई है, यानि फर्वरी 2016 से लेकर अब तक इस scheme ने काफी अच्छे returns दिये है अगर किसी ने इस scheme में 3 साल पहले 1,00,000 रूपे invest किये थे तो वो आज 2,26,000 हो गए है, यानि 3 साल में 2 गुना से ज़्यादा का return दोस्तों, अगर आप retirement planning के बारे में सोच रहे हैं, तो ये scheme आपके लिए एक अच्छा investment option हो सकती है इस scheme में invest करके आप किसी भी FD और RD से 3 गुना से ज़्यादा return पा सकते हैं लेकिन दोस्तों, equity mutual funds में risk बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए इन funds में आपको अपनी risk profile देखकर ही निवेश करना चाहिए दोस्तों, अगर बात करें इस fund की holdings की, तो इस fund की top holdings है यानि इस fund ने इन companies के shares में अपना पैसा invest किया हुआ है दोस्तों, अगर हम इस scheme के return की बात करें तो इस scheme का all time return 20.68 प्रतिशत का है इस scheme का 7 साल का return 17.64 प्रतिशत का है और इस scheme का 5 साल का return 20.74 प्रतिशत का है अगर हम पिछले 3 साल का return देखे तो पिछले 3 साल में इस scheme ने 31.26 प्रतिशत return दिया है और पिछले 1 साल की बात करें तो इस fund ने return दिया है 28.84 प्रतिशत का इस fund में minimum investment SIP के जरिये 100 रुपे और lump sum भी 100 रुपे कर सकते है यानि आप इस scheme में 100 रुपे के छोटे से amount से investment स्टार्ट कर सकते है maximum की कोई limit नहीं है आप जितना चाहे उतना पैसा invest कर सकते है इस fund का NAV अभी 42.01 रुपे चल रहा है इस scheme का fund size 3746 करोड रुपे का है यानि इतने पैसे लोगों ने इस fund में निवेश किये हुए है इसका expense ratio है 0.77 प्रतिशत का इस scheme का lock-in period है 5 साल या retirement की उम्र तक जो भी पहले हो ये तो बात हुई इस scheme की details की आगे इस वीडियो में हम calculate करके देखते है कि अगर आप इस scheme में 1.7 एक लाख रुपे lump sum invest करते है तो आपका पैसा कितने साल में कितना हो जाएगा या फिर अगर आप इस scheme में 1.000 रुपे महीना से SIP शुरू करते है तो आपको कितने साल में कितना पैसा मिलेगा दोस्तों सबसे पहले हम 1.000 रुपे की lump sum investment को calculate कर लेते है यहाँ पर हमने return माना है 20 प्रतिशत का जो की इस scheme का all time return है दोस्तों यहाँ पर आपको एक बात याद रखनी चाहिए कि mutual fund में returns की कोई guarantee नहीं होती है यहाँ पर हम 20 प्रतिशत का return सिर्फ calculations के लिए मान कर चल रहे है और आने वाले time में ये 20 प्रतिशत से कम या ज़्यादा हो सकता है अगर आप इस पैसे को 5 साल के लिए invest करते हैं और इस पर return मिल जाता है 20 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा 1,48,831 रुपे का एक लाख रुपे जो आपने invest किये है उन्हें मिला कि आपको जो total पैसे मिलेंगे वो 2,48,831 रुपे होंगे अगर आप इस पैसे को 10 साल के लिए invest करते हैं और इस पर return मिल जाता है 20 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा 5,19,173 रुपे का एक लाख रुपे जो आपने invest किये है उन्हें मिला कि आपको जो total पैसे मिलेंगे वो 6,19,173 रुपे होंगे अगर आप इस पैसे को 20 साल के लिए invest करते हैं और इस पर return मिल जाता है 20 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा 37,33,769 रुपे का एक लाख रुपे जो आपने invest किये है उन्हें मिला कि आपको जो total पैसे मिलेंगे वो 38,33,769 रुपे होंगे अगर आप इस पैसे को 30 साल के लिए invest करते हैं और इस पर return मिल जाता है 20 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा 2.36 करोड रुपे का एक लाख रुपे जो आपने invest किये है उन्हें मिला कि आपको जो total पैसे मिलेंगे वो 2.37 करोड रुपे होंगे अगर आप इस पैसे को 35 साल के लिए invest करते हैं और इस पर return मिल जाता है 20 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा 5.90 करोड रुपे का एक लाख रुपे जो आपने invest किये है उन्हें मिला कि आपको जो total पैसे मिलेंगे वो 5.91 करोड रुपे होंगे इस प्रकार आप इस स्कीम के अंदर एक साथ एक लाख रुपे इन्वेस्ट करके 35 साल में 5.91 करोड रुपे तक का फंद तयार कर सकते है दोस्तों अब हम calculate करके देखते है कि अगर आप इस स्कीम में 1000 रुपे महीना से SIP शुरू करते है तो आपको कितने साल में कितना पैसा मिलेगा यहाँ पर हमने return expect किया है 20 प्रतिशत का जो कि इस स्कीम का all time return है अगर आप इस SIP को 10 साल जारी रखते है और इस पर return मिल जाता है 20 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा 2,62,364 रुपे का 1,20,000 रुपे आप इसके अंदर invest करेंगे और total value जो होगी वो 3,82,364 रुपे की होगी अगर आप इस SIP को 20 साल जारी रखते है और इस पर return मिल जाता है 20 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा 29,21,489 रुपे का 2,40,000 रुपे आप इसके अंदर invest करेंगे और total value जो होगी वो 31,61,489 रुपे की होगी अगर आप इस SIP को 30 साल जारी रखते है और इस पर return मिल जाता है 20 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा 2,30,000 रुपे का 3,60,000 रुपे आप इसके अंदर invest करेंगे और total value जो होगी वो 2,34,000 रुपे की होगी अगर आप इस SIP को 35 साल जारी रखते है और इस पर return मिल जाता है 20 प्रतिशत का तो यहाँ पर आपको जो return मिलेगा वो होगा 6,27,000 रुपे का 4,20,000 रुपे आप इसके अंदर invest करेंगे और total value जो होगी वो 6,31,000 रुपे की होगी इस प्रकार आप इस scheme के अंदर 1,000 रुपे महीना से SIP शुरू करके 35 साल में 4,20,000 रुपे जमा करके 6,31,000 रुपे तक का फंद तयार कर सकते है दोस्तों यह इस फंड में निवेश की सलाह नहीं है mutual fund में निवेश बजार के जोखिमों के अधीन है इसलिए निवेश से पहले अपने अड्वाइजर से परामर्श कर ले तो आपको यह प्लान कैसा लगा इसके बारे में हमें comment करके जरूर बताए इसके अलावा आप कौन से mutual funds के बारे में विडियो देखना चाहते है वो भी हमें comment section में जरूर बताए दोस्तों, mutual fund में निवेश करने के तीन तरीके होते है पहला fund company की website, दूसरा broker के थुरू और तीसरा घर बैठे mobile app के द्वारा अगर आप mobile app के जरिये निवेश करना चाहते हैं तो आप stocks का link नीचे description में दिया है उस पर click करके आप अपना demit account open करके direct invest कर सकते हैं धन्यवाद